सो हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में GAIL SHARE के बारे में बात करेंगे। जो शेयर का प्राइस है यहाँ पे वन हंड्रेड थ्री रुपये पॉइंट सेवेंटी फाइव पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है two point thirty one percent तक के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। आगे हम इस शेयर के वन मंथ के रिटर्न्स की बात करते हैं तो वन मंथ में शेयर में हमें फोर परसेंट तक के नेगेटिव रिटर्न्स देखने को मिले हैं। साथ ही अगर हम मैक्स में ऑल टाइम की यहाँ पे बात करते हैं तो ऑल टाइम में जो शेयर है उससे हमें one thousand one hundred seventy seven point thirty seven percent तक के हमें यहाँ पे इस शेयर के जो है पॉजिटिव रिटर्न्स देखने को मिल रहे हैं। आगे हम इस शेयर के बिट क्वांटिटी और आस क्वांटिटी के बारे में बात करते हैं तो जो शेयर का बाइंग प्रेशर है यहाँ पे वो forty nine thousand two hundred forty two है, वहीं जो सेलिंग प्रेशर है वो थ्री थाउजेंड थर्टी एट है। यानी इस शेयर में जो बाइंग प्रेशर है वो तो हमें यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिला है, वहीं जो हमारा सेलिंग क्वांटिटी है वो यहाँ पे कम है। तो हम कह सकते हैं कि इस शेयर में आज बाइंग तो हुई है, लेकिन बाइंग के साथ साथ यहाँ पे धीरे धीरे सेलिंग भी हमें नज़र आते हुए देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं इस शेयर के रेजिस्टेंस और सपोर्ट लेवल की, तो यहाँ पे जो शेयर का प्राइस है वो अपने नियरेस्ट सपोर्ट लेवल के पास आ गया है। यानी हम कह सकते हैं कि इस शेयर में गिरावट की वजह से जो शेयर का प्राइस है वो यहाँ पे नीचे चला गया है। तो हो सकता है जो शेयर का प्राइस है वो आज हमें यहाँ पे अराउंड वन हंड्रेड टू रुपये के पास देखने को मिल जाए। वैसे तो इस शेयर में यहाँ पे घबराने वाली कोई बात नहीं है। तो अगर आप इस शेयर को यहाँ पे लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से होल्ड करके रखते हैं तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से जो ये शेयर है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सही है।